ये डिटर्जेंट एक मैंगो आदमी के पहुंच के बाहर था और अगर कोई सेल्समैन ज्यादा इंसिस्ट करता था तो उसको दरवाजा दिखा दिया जाता था और वो दोनों जगह से फंस रहे थे।
बेटा बेटा होता है और बाप बाप होता है। मैंने कहा बेटा बेटा होता है और बाप बाप होता है।
दोस्तों इनोवेशन एक बिजनेस के लिए बहुत ज़रूरी है और दोस्तों आज की कहानी इनोवेशन और लैक ऑफ इनोवेशन दोनों की एक मिसाल है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है यश और आप देख रहे हैं बिजनेस गुरु। बिजनेस गुरु लोगों की सहायता करता है अपना बिजनेस शुरू करने में, कई तरह के रिटर्न्स फाइल करने में और अकाउंटिंग करने में। आज के वीडियो में मैं आपको Nirma की स्टोरी बताऊंगा, उसकी पूरी जर्नी बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आप Nirma से क्या सीख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो बात है 1969 की। गुजरात के अहमदाबाद शहर में एक व्यक्ति रहते थे जिनका नाम था karsanbhai patel. Karsanbhai patel क्वालिफिकेशन से एक केमिकल इंजीनियर थे और पेशे से गुजरात गवर्नमेंट के जियोलॉजी और माइनिंग डिपार्टमेंट में काम करते थे। उन्हें एक्सपेरिमेंट्स का बहुत शौक था, वो कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करके कुछ ना कुछ नया बनाते रहते थे। कार्सन भाई ने उस टाइम पे डिटर्जेंट्स के मार्केट को नोटिस किया। उन्होंने देखा मार्केट में सिर्फ एक डिटर्जेंट मिलता है और वो बहुत महंगा है। दोस्तों उस टाइम पे एक ही डिटर्जेंट मिलता था मार्केट पे जिसका नाम था सर्फ एक्सेल। हाँ दोस्तों, ये वही है दाग अच्छे है वाला। उस समय सर्फ एक्सेल की कीमत तेरह रुपये प्रति किलो थी और उस टाइम पे ये बहुत महंगा माना जाता था। ये डिटर्जेंट एक मैंगो आदमी के पहुंच के बाहर था। कार्सन भाई ने ये नोटिस किया और देखा कि एक अच्छे डिटर्जेंट की तो ज़रूरत सबको होती है, तो क्यों ना ऐसा डिटर्जेंट बनाया जाए जो सस्ता भी हो और अच्छा भी हो और सबके पहुंच में हो। तो उन्होंने ठान लिया कि एक अभी अच्छा डिटर्जेंट बनाने की सख्त ज़रूरत है और इस पे काम शुरू कर दिया। तो बहुत एक्सपेरिमेंट्स हुए, बहुत फेलियर्स हुए और बहुत सारे ट्रायल्स के बाद एक सुपर्ब डिटर्जेंट का निर्माण हुआ। ये डिटर्जेंट में बहुत झाग आता था, ये डिटर्जेंट यूज करके हाथ नहीं खराब होते थे और ये डिटर्जेंट एनवायरनमेंट फ्रेंडली था। और कीमत जानते हो, मात्र तीन रुपए प्रति किलो। मतलब उस टाइम जो सबसे सस्ता डिटर्जेंट था उससे भी 75% सस्ता। कार्सन भाई ने जानबूझकर इस डिटर्जेंट की पैकेजिंग बहुत ही बेसिक रखी थी क्योंकि उनका ये मानना था कि अगर मैं पैकेजिंग महंगी करूंगा तो डिटर्जेंट महंगा हो जाएगा। दोस्तों कार्सन भाई ने इस डिटर्जेंट का नाम अपनी बेटी निरुपमा के नाम पर Nirma रखा। ये डिटर्जेंट लॉन्च करने से पहले उनकी बेटी की एक सड़क हादसे में मृत्यु हो गई थी। इसके लिए अपनी बेटी का नाम अमर करने के लिए उन्होंने इस डिटर्जेंट का नाम अपनी बेटी के नाम पर रखा। ये सुनकर आपको शायद अंदाजा आ गया होगा कि कार्सन भाई कितना प्यार करते थे अपनी बेटी से। दोस्तों कार्सन भाई घर घर जाके अपना डिटर्जेंट बेचते थे। वो जॉब के लिए साइकिल पे सुबह निकलते थे और जॉब पहुंचने के पहले रास्ते में Nirma सेल करते थे। देख रहे हो कार्सन भाई कितनी मेहनत करते थे।
Karsanbhai को अपने प्रोडक्ट पे इतना कॉन्फिडेंस था कि उन्होंने हाउसवाइफ्स को मनी बैक गारंटी दे रखी थी। मतलब अगर उनको डिटर्जेंट नहीं पसंद आया तो डिटर्जेंट वापस करो और अपने पैसे लेकर जाओ। पर दोस्तों इसकी कोई नौबत नहीं आई। लोगों को ये डिटर्जेंट इतना पसंद आया कि लोग इसके दीवाने हो गए। धीरे धीरे Nirma के चर्चे पूरे अहमदाबाद में फैलने लगे और रातों रात Nirma सर्फ को एक अच्छा खासा कंपटीशन देने लगा। ये सिलसिला 1970 से 1980 तक जारी रहा और 1980 में Nirma ने अहमदाबाद में नंबर वन पोजीशन हासिल कर लिया। दोस्तों अहमदाबाद के अलावा Nirma और लोकेशंस पे भी मिलता था, पर उधर इतना सक्सेसफुल नहीं था। उस टाइम पे एमएनसीज का दबदबा था और डीलर्स मतलब रिटेलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स को एमएनसी का माल बेचने में ज़्यादा इंटरेस्ट था। जब भी Nirma के सेल्समैन डिस्ट्रीब्यूटर्स, स्टॉकिस्ट या रिटेलर्स को अहमदाबाद के बाहर मिलने जाते थे तो या तो वो डीलर्स उनको एंटरटेन नहीं करते थे या तो माल बिकने के बाद भी पेमेंट नहीं करते थे, और अगर कोई सेल्समैन ज़्यादा इंसिस्ट करता था तो उसको दरवाज़ा दिखा दिया जाता था। दोस्तों इसकी वजह से Karsanbhai की मुसीबतें बढ़ती जा रही थी। एक जगह तो उनको अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करके डिटर्जेंट बनाना पड़ता था और दूसरी जगह पे ये जो डीलर्स है या रिटेलर्स है या डिस्ट्रीब्यूटर्स है वो टाइम पे पेमेंट नहीं करते थे। दोस्तों कुछ जगह तो हालत ऐसी थी कि लोग माल बिकने के बाद भी पेमेंट नहीं देते थे। इसके लिए Karsanbhai की मुसीबतें बढ़ रही थी और वो दोनों जगह से फंस रहे थे। Karsanbhai ने यह सोचा कि अगर इस मुसीबत से जल्द छुटकारा नहीं पाया गया तो ये मुसीबत कंपनी को ले डूबेगी। दोस्तों 1980 में Karsanbhai ने टीवी पे एक ऐड देखा और ये ऐड देखकर Karsanbhai के माइंड में एक दमदार आइडिया आया। दोस्तों अगले दिन Karsanbhai ने सब सेल्समैन की मीटिंग अपनी कंपनी में बुलाई। उन्होंने सिर्फ एक इंस्ट्रक्शन दिया, मार्केट में जाओ, जितना भी पेमेंट है वो कलेक्ट करो और जितना भी माल नहीं बिका है वो विनम्रता से हाथ जोड़कर वापस लेकर आओ। दोस्तों बिल्कुल इस तरह।
फुल कॉन्फिडेंस में जाने का और एकदम विनम्र के साथ बात करने का।
दोस्तों उनके सेल्समैन तो ये सुनकर दंग रह गए। कुछ लोगों को तो लगा कि Karsanbhai का बिल्कुल सटक गया है और इसके लिए ये सब करने के लिए बोल रहे हैं। कुछ लोगों को तो लगा कि ये कंपनी बंद कर रहे हैं, पर बॉस ने बोला है तो ये करना ही था, तो अगले दिन उन्होंने वही किया। दोस्तों ये एक्सरसाइज करने के बाद Nirma का स्टॉक मार्केट में बिल्कुल जीरो हो गया था। और दोस्तों अगले दिन Nirma ने टीवी एड्स का बॉम्ब फोड़ा। उन्होंने एक महीने तक टीवी एड्स कंटिन्यूसली रन किए। हाँ दोस्तों ये वही एड्स है, दूध सी सफेदी Nirma से आई।
रंगीन कपड़ा भी खिल खिल जाए।
और ये एड्स देख के कस्टमर्स बिल्कुल पागल हो गए। दुकानें भर गई कस्टमर्स से Nirma का प्रोडक्ट लेने के लिए। कस्टमर्स की लाइनें लग गई और देखते ही देखते Nirma का डिमांड स्काई रॉकेट हो गया। पर जब भी कस्टमर दुकानदार के पास जाता था, दुकानदार उसको एक ही चीज़ बोलता था, अरे भैया Nirma नहीं है, कितनी बार आपको ना बोला मैंने।
लिख के दीजिए।
कुछ लोग तो ऐसे भी थे जो रोज दुकानदार के पास जाके Nirma खरीदने के लिए जाते थे, पर उनको रोज ना सुनकर वापस आना पड़ता था।
नहीं।
दुकानदार ये एड्स की वजह से बहुत परेशान हो गए थे। भैया एक कस्टमर को संभालना तो ठीक है, पर रोज हज़ारों कस्टमर्स को ना बोलना ये बहुत डिफिकल्ट होता जा रहा था। और ये Nirma की एड्स का सिलसिला एक महीने तक जारी रहा। फाइनली सब रिटेलर्स परेशान हो गए। उन्होंने अपना एक काफिला सा लेकर Karsanbhai के पास गए। उन्होंने Karsanbhai को सिर्फ एक चीज़ बोली, या तो आप ये Nirma के एड्स बंद करो या तो Nirma का सप्लाई वापस मार्केट में दो, अभी हमसे ये कस्टमर नहीं संभलते। दोस्तों ये सुनकर Karsanbhai मन ही मन मुस्कुराए। उनको समझ में आ गया था कि उनकी ये स्ट्रैटेजी सुपर हिट हो गई। उन्होंने मन में ये सोचा,
बेटा बेटा होता है और बाप बाप होता है। मैंने कहा बेटा बेटा होता है और बाप बाप होता है।
उन्होंने अपने सेल्समैन को अभी सिर्फ एक इंस्ट्रक्शन दिया, टेंपो में माल भरो और सिर्फ कैश पेमेंट पे ही Nirma सप्लाई करना। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, ये स्ट्रैटेजी बहुत सक्सेसफुल रही और ये स्ट्रैटेजी एक तीर से दो निशान मारने जैसी स्ट्रैटेजी थी। एक तीर ने पेमेंट की प्रॉब्लम सॉल्व की और दूसरे तीर ने डिमांड क्रिएट की। दोस्तों ये स्ट्रैटेजी एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग वर्ल्ड में एक ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी मानी जाती है और ये स्ट्रैटेजी एमबीए स्कूल्स में पढ़ाई जाती है। तो क्या ये वीडियो एमबीए का एक मिनी वर्जन है?
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
ये स्ट्रैटेजी के बाद Nirma को पीछे देखने का मौका नहीं मिला और धीरे धीरे ये स्ट्रैटेजी की वजह से Nirma नंबर वन होने वाला था। पर 1987 और 1988 में ये स्टोरी में ट्विस्ट आया। 1987 में घड़ी डिटर्जेंट लॉन्च हुआ। अभी घड़ी डिटर्जेंट का जो टारगेट मार्केट था वो बिल्कुल Nirma की तरह ही था और 1988 में Nirma को बीट करने के लिए HUL ने व्हील लॉन्च किया। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, Nirma सर्फ को बहुत अच्छा कंपटीशन दे रहा था और अहमदाबाद में तो Nirma सर्फ को बीट कर चुका था। दोस्तों Nirma का प्राइस इतना कम था कि सर्फ एक्सेल अपना प्राइस नीचे नहीं लेके आ सकता था। सर्फ एक्सेल एक प्रीमियम ब्रांड था और जब कोई प्रीमियम ब्रांड अपना प्राइस जरूरत से ज्यादा नीचे लेकर आता है वो इमीडिएटली वो प्रीमियम ब्रांड को किल कर देता है। इसलिए यूनिलीवर ने Nirma से कंपीट करने के लिए सर्फ एक्सेल का प्राइस कम करने के बदले एक नया ब्रांड लॉन्च किया जिसका नाम था व्हील, और व्हील और Nirma की प्राइसिंग बिल्कुल सिमिलर थी। और इसके बाद डिटर्जेंट्स के और ब्रांड लॉन्च हुए जैसे टाइड और एरियल, पर इसके बावजूद Nirma मार्केट में अच्छा परफॉर्म कर रहा था। और फाइनली सन 2000 में Nirma ने नंबर वन पोजीशन इंडिया में हासिल की और सब डिटर्जेंट्स को बीट कर दिया। पर दोस्तों 2000 के बाद Nirma का डिक्लाइन चालू होने लगा, जहां दूसरे ब्रांड्स मार्केटिंग और एडवर्टाइज में इनोवेट कर रहे थे, नए नए ब्रांड एम्बेसडर्स को लेके आ रहे थे, नए नए कम्युनिकेशन टेक्निक्स यूज कर रहे थे। Nirma सेम घिसी पिटी एडवर्टाइजमेंट चला रहा था। आपको शायद याद होगा Nirma सिर्फ दो टाइप के एडवर्टाइजमेंट चलाता था, या तो दूध सी सफेदी Nirma से, या तो हेमा, रेखा, जया और सुषमा, बस ये ही दो टाइप के एडवर्टाइजमेंट चलाता था, पर दूसरे ब्रांड्स धीरे धीरे एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग में अच्छा खासा इनोवेट कर रहे थे। इसके लिए Nirma धीरे धीरे कस्टमर्स के माइंड से उतरता जा रहा था। पहले लोग इसको सस्ता और अच्छा मानते थे, पर धीरे धीरे लोगों को ये चीप डिटर्जेंट लगने लगा और लोग इसको खरीदना बंद कर रहे थे। उसने बदलते समय के साथ वीको की तरह बदलना नहीं सीखा और इसके लिए धीरे धीरे वो कस्टमर्स को लूज कर रहा था। और इसके बाद एक और चीज़ हुई, Nirma 2000 के बाद बहुत सारे अनरिलेटेड बिजनेस में एंटर कर रहा था। जैसे उन्होंने सीमेंट के बिजनेस में एंट्री की और 2003 में Nirma यूनिवर्सिटी शुरू की। इन नए अनरिलेटेड बिजनेसेस की वजह से Nirma का जो मेन बिजनेस जो कि डिटर्जेंट्स का था, उसमें से Nirma का फोकस हट रहा था। दोस्तों, Nirma का लास्ट ईयर का टर्नओवर सिर्फ 1100 करोड़ था और इसके कंपैरिजन में सर्फ एक्सेल का टर्नओवर 5000 करोड़ था, मतलब 5 गुना ज़्यादा। दोस्तों, आज की तारीख में Nirma का मार्केट शेयर घट के सिर्फ 6% हो गया है और हालत इतनी ख़राब है कि मैं मुंबई में ये वीडियो के लिए Nirma खरीदने 5-6 दुकानों में गया, पर मुझे कहाँ पे भी ये प्रोडक्ट नहीं मिला। दोस्तों, पर लास्ट ईयर Nirma ने अक्षय कुमार को लेकर कुछ रीब्रांडिंग की है। अभी वक्त ही बताएगा कि Nirma मार्केट में वापस आ पाएगा कि लोग उसको धीरे-धीरे भूल जाएंगे। दोस्तों, अब आते हैं उस बात पे कि आप और मैं Nirma से क्या सीख सकते हैं। तो दोस्तों, पहला लेसन है don't be afraid of competition. जब Nirma ने 1969 में लॉन्च किया, उनका कॉम्पिटिटर सर्फ था जो कि यूनिलीवर एक एमएनसी का प्रोडक्ट था। पर इसके बावजूद Karsanbhai कुछ डरे नहीं, उन्होंने बेबाक Nirma लॉन्च किया और Nirma को नंबर 1 पोजीशन हासिल की। दोस्तों, हर बिजनेस में कंपटीशन होता है और ऐसा हो सकता है कि जब आप अपना बिजनेस लॉन्च करोगे या तो कंपटीशन ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा होगा या तो कंपटीशन आपके बिजनेस लॉन्च करने के बाद आ जाएगा। पर अगर आपको लगता है कि आपके प्रोडक्ट और आपके सर्विस में दम है और आपके कस्टमर्स को आपका प्रोडक्ट या सर्विस पसंद आएगा, तो भले कंपटीशन एमएनसी से क्यों ना हो, आपको अपना बिजनेस कंटिन्यू करना है और या तो अपना बिजनेस लॉन्च करना है। दोस्तों, दूसरा लेसन है नो वर्क is small, मतलब कोई भी काम छोटा नहीं होता। जैसे कि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया, Karsanbhai घर घर जाके साइकिल पे अपना माल बेचते थे। Karsanbhai ने कभी ये नहीं सोचा कि मैं इतना हाईली क्वालिफाइड केमिकल इंजीनियर हूँ, एक गवर्नमेंट जॉब करता हूँ, मैं ये डिटर्जेंट बेचने का काम कैसे कर सकता हूँ। उन्होंने इस काम को काम की तरह ट्रीट किया और इस काम को छोटा नहीं माना। दोस्तों, जब आप बिजनेस लॉन्च करोगे, ऐसा हो सकता है कि आपको आपके लेवल या क्वालिफिकेशन के नीचे कभी काम करना पड़ सकता है। तो उस टाइम पे आपको ये नहीं सोचना है कि ये काम कितना छोटा है, मैं इस काम को कैसे करूंगा। Karsanbhai की तरह आपको उस काम को कंटिन्यू रखना है और कभी भी ये नहीं सोचना है कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे।
दोस्तों एक बात ध्यान रखना कि मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको सभी काम करना है, पर ऐसा हो सकता है कि आपका कभी कोई टीम मेंबर नहीं आया हो और उस दिन पे वो काम करना बहुत ज़रूरी है और आपको वो काम करना पड़ सकता है। तो उस टाइम पे ये नहीं सोचना ये काम बहुत छोटा है, चुपचाप वो काम करना, क्योंकि वो काम आपके बिजनेस के लिए ज़रूरी हो सकता है।
आप क्यों?
सर काम बड़ा या छोटा नहीं होता सर, काम काम होता है।
तीसरा और वीडियो का शायद सबसे इंपॉर्टेंट लेसन है बी इनोवेटिव। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, रिटेलर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स, स्टॉकिस्ट Karsanbhai को अहमदाबाद के बाद बहुत परेशान कर रहे थे। तो Karsanbhai ने ये प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए एक बहुत इनोवेटिव तरीका अपनाया। उन्होंने एक महीने तक टीवी एड्स रन किए और इसकी वजह से Nirma का डिमांड मार्केट में अच्छा खासा हो गया। तो बिजनेस में ऐसा हो सकता है कि कभी आप ऐसे प्रॉब्लम को फेस करो जो आपको लगे कि ये सॉल्व ही नहीं हो सकती है, पर शायद अगर आप अपना दिमाग ठीक से लगाओगे जैसे Karsanbhai ने लगाया था, शायद ये प्रॉब्लम इनोवेशन से सॉल्व हो सकती है। तो दोस्तों बिजनेस में इनोवेटिव होना बहुत ज़रूरी है और ये ये वीडियो का तीसरा लेसन है। दोस्तों चौथा और आखिरी लेसन है फोकस। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, 2000 में Nirma ने नंबर वन पोजीशन हासिल कर ली थी। इसके बाद Nirma ने बहुत अनरिलेटेड बिजनेस शुरू किए और इसकी वजह से उनका जो मेन बिजनेस था जो कि था डिटर्जेंट्स का, उस पे से उनका फोकस हट गया। दोस्तों बिजनेस पे फोकस करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप फोकस नहीं करोगे तो शायद आपका Nirma की तरह हाल हो सकता है और ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप आज नंबर वन हो, धीरे धीरे अगर आप अपना फोकस लूज़ किया तो आप Nirma की तरह फॉल हो सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने ये वीडियो के माध्यम से कुछ सीखा होगा। दोस्तों ये वीडियो देखना और सीखना इम्पॉर्टेंट है, पर उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये लेसन्स को अप्लाई करना। तो जब भी आप कुछ सीखते हो उसको नोट डाउन करो और धीरे-धीरे अपने बिजनेस में अप्लाई करना शुरू करो। दोस्तों मुझे पता है कि अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगेगा, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे ताकि वो भी कुछ सीख सके और हमारे चैनल को ऑटोमेटिकली सब्सक्राइब भी करोगे। अगली बार मिलेंगे दोस्तों, जय हिंद।